नमस्कार दोस्तों, मैं Shashi bhushan prasad आपको अपने YouTube channel पे स्वागत करता हूं। कैसे हैं दोस्तों आप लोग? मैं आशा करता हूं कि आप लोग सब अच्छे होंगे और पढ़ाई अच्छे ढंग से कर रहे होंगे। आज हमने जो टॉपिक लिया है वो प्रीवियस टॉपिक का ही कंटिन्यूएशन पार्ट है। एक वीडियो मैंने Work and Time का बनाया था, आज उसका नेक्स्ट वीडियो है। इस वीडियो में जो भी बचे हुए थे Work and Time के पोर्शन मैं उसको कवर करूंगा। तो पिछले वीडियो अगर आप नहीं देखे हैं तो पहले पिछले वीडियो को देख लीजिए, उसमें उससे पिछले वीडियो में मैंने यूनिटरी मेथड का वीडियो डाला है दो, उसको आप देख लीजिए ताकि आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर रहे। अगर फॉर्मूला अगर भूल भी जाए तो आप उस क्वेश्चन को एग्जामिनेशन में अच्छे तरह से बना सकते हैं, और अगर फॉर्मूला याद रहा तो आप बहुत जल्दी बना सकते हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए, आपको इस वीडियो में पूरा Work and Time का जो भी कॉन्सेप्ट है, जो भी फॉर्मूला है, आपको मिल जाएगा। <clears throat> चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन, हम यहाँ पे क्वेश्चन के थ्रू, प्रॉब्लम के थ्रू ही समझाने का कोशिश करते हैं, क्योंकि मैक्सिमम एग्जामिनेशन में जो क्वेश्चन ये सब पैटर्न के पूछे जाते हैं, मैं उसी को चाहता हूं कि डील करूं ताकि आपको ज्यादा से ज्यादा फायदा हो सके और ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन आप एग्जामिनेशन में बना सके। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, ए व्यक्ति ए व्यक्ति किसी काम को ए दिन में पूरा कर सकता है। यदि काम शुरू होने के एन दिन बाद बी व्यक्ति और शामिल हो जाता है तो शेष काम कितने दिन में पूरा हो जाएगा। ए व्यक्ति सपोज कीजिए कि पांच व्यक्ति पहले से उस काम को शुरू किया है और पांच व्यक्ति सपोज कीजिए कि दस दिन में पूरा कर सकता है उस काम को, ठीक है। और सपोज कीजिए कि तीन दिन के बाद इसमें तीन व्यक्ति और मिल जाते हैं तो काम कितने दिन में पूरा हो जाएगा। इस तरह का अगर क्वेश्चन आता है तो उसके लिए जो रिक्वायर्ड डे है वो हो जाएगा ए पोस्ट में A minus N by A plus B दिन, इतने हो जाएंगे। चलिए इस पे एक एग्जांपल लेके देख लेते हैं ताकि हमें और अच्छे से क्लियर हो सके। तो सपोज कीजिए कि ए व्यक्ति की जगह पे हम ले लेते हैं छह व्यक्ति, कितने दिन में कर पाएंगे? तो सपोज कीजिए कि दस दिन में कर पाएंगे उस काम को। और काम शुरू होने के कितने दिन के बाद? तो सपोज कीजिए तीन दिन के बाद ही, तीन दिन के बाद बी व्यक्ति मतलब और चार व्यक्ति पूरे आ जाते हैं इसमें, चार व्यक्ति और आ गए इसमें। तो अब जो शेष काम जो बचा हुआ है कितने दिन में पूरा हो सकते हैं? अगर आप चाहे तो यूनिटरी मेथड के सहायता से भी इस क्वेश्चन को बना सकते हैं, और अगर ये फॉर्मूला आपको आता है तो आप उससे भी बना सकते हैं। तो देख लीजिए कितना आ जाएगा। ए ए का वैल्यू कितना है, सीधा सिक्स, छह व्यक्ति मिलकर शुरू किया था, ए माइनस एन दस दिन में टारगेट था, लेकिन तीन दिन के बाद और छह चार व्यक्ति आ गया, तो ए माइनस एन दस माइनस एन की जगह पे थ्री हो जाएगा, divided by A plus B, कितने आदमी छह पहले से थे, चार और मिल गए तो दस हो जाएंगे। तो ये हो जाएगा six into seven divided by ten, यानी कि फोर्टी टू बाय टेन, इसको काट देंगे fifty one by five days हो जाएगा।
इतने दिन में जो काम है वो पूरे हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए देखते हैं। ए किसी काम को करने में बी और सी दोनों के करने में लगे समय का एन गुना समय लेता है। बी और सी दोनों काम को जितने दिन में करते हैं मिलके, ए अकेले उस काम को दोनों को जो समय लगता है उससे एन गुना, एन टाइम्स ज्यादा लेता है, समय लेता है। अगर तीनों मिलके काम टी समय में पूरा कर लेते हैं, अगर तीनों मिलके वो काम शुरू करता है तो टी समय में जाकर उसको खत्म कर देता है, तो अकेला उस काम को ए ए अकेला उस काम को कितने दिन में पूरा कर सकता है। तो इसके लिए जो देखिए दोस्तों कितना सिंपल है, ए का रिक्वायर्ड डेट जो हो जाएगा n plus one into T, simple. अगर आप एक फॉर्मूला में जो है एक एग्जांपल लेके देख लीजिए कि <clears throat> suppose कीजिए कि ए किसी काम को करने में बी और सी के करने से चार गुना समय लेता है, एन की जगह पे चार रख दिया हमने, बी और सी मिलके जो काम करता है उसका चार गुना समय ए अकेले करने के लिए लेता है। और तीनों मिलके जो ये काम करते हैं सपोज कीजिए छह दिन में कर लेते हैं, तीनों मिलके छह दिन में कर लेते हैं, तो ए अकेले उस काम को कितने दिन में पूरा कर सकते हैं, तो n plus one into T. अब n का वैल्यू क्या हो जाएगा, n का वैल्यू आपने चार रखा हुआ है, तो चार प्लस वन इंटू सिक्स, इसको कर लेंगे तो थर्टी डे। अकेला जो है तीस दिन में ए उस काम को पूरा कर लेगा। ये मैं इसीलिए बता रहा हूँ कि इसी टाइप का क्वेश्चन एग्जामिनेशन में ज्यादातर पूछे जाते हैं। आप आपको अगर ये सब आते रहेंगे तो आप जब एग्जामिनेशन में देखेंगे क्वेश्चन तो आपको बहुत रिलीफ महसूस होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। अगर किसी नौकर को इस शर्त पे रखा जाता है, अगर कोई एक मालिक एक नौकर को एक शर्त पे रखता है, कैसा शर्त, तो इस शर्त पे रखता है कि जिस दिन वो काम को पूरा करेगा, जिस दिन काम वो करेगा उस दिन उसको ए रुपए मिलेंगे, और जिस दिन काम वो नहीं करेगा उस दिन उसको बी रुपए का जुर्माना देना होगा। ठीक है, अगर एन दिन के बाद, एन दिन काम करने के बाद उस मजदूर को टोटल सी रुपए मिलते हैं, तो उस मजदूर ने कितने दिन काम नहीं किया। अगर आप इसको प्रोसेस से बनाने जाएंगे तो थोड़ा सा लंबा होगा, टाइम टेकन होगा, लेकिन आपको ये फॉर्मूला अगर आता है तो आप चुटकियों में इसको बना सकते हैं। देखिए इसका क्या रिक्वायर्ड है, N A minus C by A plus B. आप इसको नोट भी कर सकते हैं या स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं इस क्वेश्चनों को। क्वेश्चन का एक पैटर्न है, हमने जनरल क्वेश्चन लिखा है, उसमें वैल्यू कुछ भी हो सकता है, डेटा कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो कंडीशन क्या था कि जिस दिन काम करता है उस दिन ए रुपए मिलते हैं, जिस दिन काम नहीं करता है उसको बी रुपए का जुर्माना देना होता है। और एन दिन के बाद, कुछ दिनों के बाद सपोज कीजिए एन दिन, उसके बाद उसको कुल रकम जो मिलता है उसका मजदूरी का वो सी रुपए मिलते हैं, तो वो मजदूर कितने दिन काम नहीं किए। तो इसके लिए फॉर्मूला है N A minus C by A plus B. अब इस पे एक डेटा रख लेते हैं तो अच्छे तरह से और समझ में आ जाएगा। तो डेटा क्या रखेंगे, सपोज कीजिए कि जो रुपए मिलते हैं काम करने का ए रुपए, सपोज कीजिए कि उसको दस रुपए मिलते हैं। अगर वो नहीं काम करता है तो इसको तीन रुपए का जुर्माना मिलता है, बी का वैल्यू हो जाएगा तीन। और सपोज कीजिए कि एन दिन के बाद, दस दिन के बाद, तो दस एन की वैल्यू ले लेना ले लेते हैं हम दस, दस दिन के बाद उसको सी रुपए मिलते हैं। टोटल सपोज कीजिए उसको पचास रुपए मिल गए, सी का वैल्यू पचास, तो रिक्वायर्ड डे कितना दिन वो काम किया है तो वो निकाल लीजिए। तो एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, एन की वैल्यू आपके पास है यहाँ पे दस दिन, ए की वैल्यू कितना हो जाएगी वो भी दस दिन, सी कितना जुर्माना टोटल कितना मिला है तो फिफ्टी रुपीज, फिफ्टी रुपीज उसको टोटल रुपीज, जुर्माना नहीं, सी का वैल्यू फिफ्टी मतलब टोटल रुपए उसको पचास मिले हैं। और ए प्लस बी का वैल्यू, ए कितना था दस और बी का वैल्यू तीन, तो दस प्लस थ्री ये हो जाएगा आपको hundred minus fifty divided by thirteen, यानी कि ये हो जाएगा फिफ्टी बाय थर्टी डेज, इतने दिन वो काम पे नहीं आया है। तो इस तरह से आप फॉर्मूला के यूज करके आप क्वेश्चंस को एग्जामिनेशन में सॉल्व कर सकते हैं। तो अब Work and Time का ये पूरा मैंने कवर कर लिया, जितना महत्वपूर्ण पॉइंट्स थे मैंने कवर कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो मैंने पाइप टंकी के रिलेटेड क्वेश्चंस को बताऊंगा। अगर पाइप टंकी का क्वेश्चंस रिलेटेड आपको समझना है तो वही जितने भी प्रीवियस Work and Time और का प्रीवियस वीडियो और इस वीडियो का आप देख लीजिए, मैक्सिमम वो सेम ही रहता है। वो सेम इस तरह से रहता है कि जैसे सपोज कीजिए कि एक आदमी एक्स दिन में करता है किसी काम को, बी दूसरा आदमी वाई दिन में करता है, तो दोनों दोनों मिलके जो काम होगा वो X Y divided by X plus Y आपने निकाला था, क्या फॉर्मूला था। उसी तरह से अगर एक टंकी किसी टैंक को, एक नल जो है किसी टैंक को एक्स घंटे में भरता है और दूसरा टैंक उसको वाई घंटे में भरता है, तो दोनों मिलके जो भरेंगे वो X Y by X plus Y, वो सेम चीज है। तो मैं जस्ट Work and Time से वो पाइप एंड टंकी के क्वेश्चंस को कोरिलेट करके आपको एक ही वीडियो में पाइप एंड टंकी को बता दूंगा। तब तक आप इस वीडियो को और इससे प्रीवियस वीडियो को आप देख लीजिए अच्छे तरह अच्छे तरीके से, ताकि आपको पाइप एंड टंकी का क्वेश्चन अच्छे तरीके से बन जाए। ठीक है, और अगर वीडियो आपको अच्छे लगे दोस्तों तो आप मेरे वीडियो को जरूर से जरूर लाइक कीजिए, क्योंकि आपका लाइक से ही मुझे मोटिवेट करेंगे नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि उन तक भी हमारा वीडियो पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पाइप एंड टंकी में, तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों।